जैसा कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में जिन भी किसानों का पैसा नहीं आ रहा है, बैंक की समस्या की वजह से वो अपना बैंक खाता आधार एनपीसीआई से लिंक है, वो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में खोल सकते हैं। जैसे आप इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में खाता खोलते हो तो वहाँ पर आपका आधार एनपीसीआई है वो पहले से लिंक कर देना है अकाउंट ओपन करते समय। जैसा कि इस किसान का आप देख सकते हैं, आधार बैंक का स्टेटस यहाँ पर देख लीजिए, कैलकुलेशन लिखा रहा है और ग्यारह चार दो हज़ार तेईस के दिन इनका आधार बैंक स्टेटस है वो एन पी सी आई से लिंक है, देख लीजिए इनके बैंक खाते में Aadhar N P C I link है ग्यारह चार दो हज़ार तेईस को। इनके यहाँ पर आधार नंबर और लिंकिंग स्टेटस यानी एक्टिव है, इनएक्टिव नहीं है। इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में इनका लिंक है, आप खुद देख सकते हैं। अब यहाँ पर इन किसान का pm kisan योजना की किस्त नहीं मिल रही थी और हमने आपको बताया था वीडियो बनाकर कि जिन भी किसानों को बैंक की समस्या की वजह से पैसा नहीं मिल रहा है वो डाकघर में यानी इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में खाता खुलवा सकते हैं। तो जिन भी किसानों को UDI never enable, UDI disable या फिर बैंक अनदर मार्ज या फिर डुप्लीकेट अकाउंट, पीएफएमएस में जो भी समस्या है, जैसा कि यहाँ पर आपका रिजेक्ट हो रहा है, पेंडिंग है, अंडर रिवैल्यूएशन है, बैंक के संबंधित और भी बहुत सारी समस्याएं होती है। बैंक स्टेटस जैसे कि आप इस तरह से चेक करोगे तो वहाँ पर बहुत सारे लाखों किसानों को समस्याएं आ रही है। तो वो सभी किसान भाई अपना बैंक खाता है वो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में खुलवा कर है वो एनपीसीआई से लिंक कर सकते हैं, तभी जाकर ये पैसा आएगा। और यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, ये इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का स्क्रीनशॉट है जिसमें लाभार्थी की दो दो हज़ार रुपये की दो किस्तें आई हुई है। यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट देख सकते हैं जिसमें लाभार्थी की चार किस्तें pm kisan योजना की इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में आई है, क्योंकि पहले की चार किस्तें बाकी थी। पहले किसी और बैंक में आधार लिंक था, उस बैंक में पैसे नहीं आ रहे थे, तो अब इनके चार किस्तें हैं वो एक साथ आई हुई दिखा रहा है, यानी एक साथ चार किस्तें इनकी आई है। जैसे खाता खुलवाया तो खाता खुलवाते ही लगभग पंद्रह से बीस दिन या फिर एक महीने के अंदर अंदर ये प्रोसेस हो जाता है और आपका रुका हुआ पैसा है वो आपको मिल जाता है। क्योंकि इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक ने है वो जो कृषि विभाग के साथ है वो अभी कोलैब किया है, जिसमें बताया है कि हम किसानों की हेल्प करेंगे। अगर हमारे बैंक खाते में जो भी किसान अकाउंट ओपन करेगा उसका हम आधार एनपीसीआई से ऑलरेडी लिंक करके हैं, वो किसानों की पैसा दिलाने में पूरी हेल्प करेंगे। अगर फॉर्म में कोई भी समस्या होगी तो वो भी हम लाभार्थी को बताएंगे। अगर बैंक की समस्या की वजह से पैसा नहीं आ रहा है तो हमारे बैंक के माध्यम से हम पैसा दिलाएंगे। आज जिस किसान भाई ने pm kisan योजना का पैसा प्राप्त करने के लिए बैंक खाते में आधार लिंक किया है उसका स्टेटस आप देख सकते हैं। पंजाब नेशनल बैंक में पहले पेमेंट मिल रहा था, लास्ट किस्त है वो दो एक दो हज़ार बाईस को मिली थी। उसके बाद इनका एक ट्रांजैक्शन फेल हो गया, उसके बाद इनका पैसा ही नहीं आया, क्योंकि इनका ब्लॉक है, अकाउंट फ्रोजन दिखा रहा है, ब्लॉक और फ्रोजन दिखा रहा है, इस वजह से इनका पैसा नहीं आया, पेमेंट है वो बीच में ट्रांजैक्शन फेल हो गया। अब इन्होंने कल ही pm kisan योजना का पैसा प्राप्त करने के लिए बैंक खाते में आधार लिंक किया है। हालांकि इनका पेमेंट प्रोसीड आ चुका है, जल्द इनका पेमेंट भी रिलीज़ होने वाला है।
अगर इन्होंने बैंक खाते में Aadhar NPCI link कर लिया है तो अब कुछ ही दिनों में इनका पेमेंट है वो बैंक खाते में आ जाएगा, क्योंकि ये pm kisan योजना का है वो सबसे सेफ बैंक माना जाता है इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक। अगर आप इसमें अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो आप अपने यूट्यूब पर या फिर गूगल में जाकर सर्च कर सकते हैं Indian post payment bank account open Mahi info. जैसे आप इस तरह सर्च करेंगे IPB account open Mahi info, तो यहाँ पर आपको ऊपर ऊपर मिल जाएगा open account in IPPB bank receive PM Kisan Yojana payment. तो तुरंत यहाँ पर इसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट लिंक दिया हुआ है, जानकारी सारी दी गई है, पूरी जानकारी पढ़ें और अपना बैंक खाता आधार बेस पर ओपन कर सकते हैं मात्र दो मिनट के अंदर। और इसका वीडियो यूट्यूब पर देख सकते हैं, हमारे चैनल पर मिल जाएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और pm kisan योजना से रिलेटेड हर एक ताज़ा अपडेट मिलते रहते हैं, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।